तो नमस्कार मैं विपल सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी स्टुडेंट्स का हमारे छोटे भाई बहनों का आप सभी प्यारे बच्चों का हमारे इस यूट्यूब चैनल CHS Study Capital पर CHS BHEU 2024 के admission परकिरिया को ले करके, admission process को ले करके आप सभी के कुछ सवाल अलेडी आ चुके हैं हमारे पास और साथ में आपके मन में सवाल उठता भी होगा कि पूरा का पूरा प्रोसीजर, पूरा का पूरा तरीका क्या होता है CHS में प्रवेस लेने का, सुरुवाज से ले करके अंत तक, यानि application form से ले करके admission तक का पूरा step क्या होता है, जिससे कि हम कुछ भी बीच में प्रक्रिया भूले ना और हमारा admission सही डंग से हो सके, तो आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही सरल डंग से, बहुत ही simple way में आपको सारी बातें समझाने जा रहा हूं, इसलिए इस वीडियो को जरूर complete देखिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा, ताकि आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आ सके साथ में जितने भी लोग हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे होंगे इस चैनल का कोई पहला वीडियो देख रहे हैं, पहली बार मुझे देख रहे हैं तो आज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लिजे हम लगातार CHS के स्टुडेंट्स को गाइड करते रहते हैं और इसलिए जितने पैरेंट्स इस वीडियो को देख रहा है आप भी इस चीज़ को ध्यान दीजेगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा सर और बेल आइकन प्रेस कर लिजेगा सिर्फ आप YouTube पर सच करेंगे CHS Study Capital आपको CHS की हर एक अपडेट सबसे पहले और सही अपडेट आपको मिलती रहेगी हर एक जरूरी अपडेट तो बात करते हैं admission के पूरे के पूरे प्रोसीजर पर अब देखिए admission का procedure मैंने लिखा हुआ है लिखने से ज़्यादा जरूरी है कि आप इसको समझें जो मैं बताना चाहता हूँ क्योंकि मैं बताऊंगा आपने अनुभव के साथ आपको सारी चीजें एकदम बहुत ही आपके सामने आख के सामने सारी चीजें तैरने लगेंगी उस तरीके से मैं समझाने का प्रयास करूँगा जैसे हम लोग आपको class में समझाते हैं पहले नंबर पर आता है हमारा application form जो आ चुका है 20 मार्स तक हमें last date दी गई है 2024 के form को भरने के लिए ठीक आप सभी form भर रहे होगे दूसरे नंबर पर है हमारे exam date का announcement जो की application form आने के साथ में exam date का announcement हो जाता है इस बार का exam date 28 अपरिल से रखा गया है अलग-अलग class का अलग-अलग इस्ट्रीम का अलग-अलग date पर entrance exam है 28 से exam सुरू हो रहा है तीसरे नंबर पर है admit card और center only in वारा नसी तीसरे नंबर पर आपका admit card आएगा और center सिर्फ बनारस में होगा offline ही exam होता इस चीज़ का ध्यान रखिएगा या तो BHU में center होगा या CHS में center होगा या फिर बनारस के आसपास के other schools में center रहता है और पूरी तरह से offline exam चौथे नंबर पर आता है हमारा exam यानि हमारा entrance exam होगा हम आएंगे center पर OMR मिलेगा paper मिलेगा हम paper करेंगे जो भी हमारे लिए तैय समय दिया हो गया होगा अब देखिए OMR पर आपको paper देना है और किस तरीके का paper आता है यह सारी चीज़े हम अपने offline students को भी करा रहा है अपन कैसे exam होता है साथ में जो बच्चे हमारे offline classes में जुड़ना चाहते है मतलब offline वगर आप टेस्ट वगर आ करके देना चाहते है और Sunday test होता है ठीक तो आप हमारे number पर contact कर लिजे 73559197 बनारस में हमारा offline center है वहाँ पर आप आ करके अपना test दे सकते हैं जान सकते हैं कि कैसे entrance exam होता है पूरी तरह से OMR based हम लोग आपका test कराते है ठीक तो इस नमबर पर contact जरूर कर लिजेगा बी एच्चु के पास में लंका जो है बनारस का वहीं पर हमारा offline center है ठीक अगले नमबर पर है आपका answer की आता है exam दे दिया आपने answer की आगई प्रविजनल answer की पहले आती है जिसमें कुछ answers गलत भी हो सकते हैं आप अगर उन answers को claim करेंगे उसके बाद एक final answer की आती है final answer की कहती है कि हाँ अब इसी के आदार पर result त्यार होगा अब इसमें कोई भी कितने बचों को counseling के लिए बुलाए जा रहा है अब cutoff आने का मतलब यह नहीं होता है कि जिनका cutoff list में आ गया उनका admission हो गया cutoff के बाद numbers बढ़ा करके बुलाए जाता है students को क्योंकि कुछ students वाले जी आए कुछ नहीं आए इसलिए counseling के लिए संख्या ज्यादा बुलाई जात document वगर है verify करने के बाद तब जा करके आपका admission होगा admission होने के बाद आपका hostel allotment होता है और hostel allotment कुछी बच्चों को मिलता है जो upper rank के होते हैं उसके बाद आपकी क्या हो जाती है class से सुरू हो जाती है पूरे के पूरे 11 step में मैंने आपको सारी बातें समझाने का प्रयास कि और इसके बाहर कोई भी process नहीं है यही step follow करके क्या होना होता है आपके CHS की प्रवेश जो है admission की प्रकिरिया होती है वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो गया लिकिन मैंने प्रयास किया कि सारी बातें समझा दूं अगर आपके साथ के और भी लोग है जिने CHS की तैया अगर आपको तैयारी करनी या किसी को भी तैयारी करनी है तो उन्हें CHS जैन्वी कैपिटल डाउनलोड करा रही दिए या फिर हमारे ऑफलाइन सेंटर जो कि लंका वारानसी में है ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों क्लासे हमारे अलेबल है यह आपके लिए बहुत ही जुड़ना हो ऑनलाइन जुड़ना हो हमारे वाट्सअप पर कॉंटेक्ट कर लीजिए एक बार जुड़े रहेंगे सारी अपडेट्स मिलती रहेंगी टेलिग्राम चैनल का लिंक भी नीचे दे रहा हूँ अब सबसे जरूरी कि CHS BHU 2024 के लिए महा संग्राम लेकर के आ र चाहिएगा बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन अनाउस्मेंट होने वाले हैं चाहे वो पेड कोर्स को लेकर के हो चाहे वो फ्री कोर्स को लेकर के हो चाहे वो टेस्ट को लेकर के हो चाहे वो आफ्लाइन क्लासेज को लेकर के हो बहुत ही बेहतरीन और आप सबी के लिए बड़े हमेज़ा आप सही प्राप्त करने के लिए सिचे सिटरी कैटल को सब्सक्राइब के लिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा वीडियो हेलफुल रहा है या नहीं रहा है तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही बहुत धन्यवाद नमस्कार